आज केवल तुम्हारे लिए प्रमान का अवशक शंदेश मेरे बच्चे चिनका मिलना फाग्य में लिखा होता है भगवान उनको एक ना एक दिन किसी ना किसी रूप में अवश्य ही मिलाते हैं या निश्चित है धैर रखो इतना चिंता ना करो सही समय आने पर तुम्हारे पास वाद सब कुछ आएगा जिनके लिए तुमने इतनी महनत की है इतनी करी महनत की है तुम या चिंता करना छोड़ दो कि लोग तुम्हारे बारे में क्या सोच रहे हैं क्यूंकि वाद तो स्वेम इस चिंता में दूबे हुए हैं कि आप उनके बारे में क्या सोच रहे हैं जो तुम्हारा ना हुआ उस पर कभी भी हक मत चताना ऐसा कभी मत करना और जो समझ ना सके उसे कभी भी अपना दुख मत बताना मेरे बच्चे इंसान हस्ता तो सब के पास है किन्तु रोता केवल उसी के सामने हैं जिस पर उसे स्वेम से ज़्यादा भरोसा होता है कभी भी यह महत्म नहीं रखता कि तुम्हारा अतीत कितना कठिन था तुम आज से दोवारा शुरू कर सकते हो अभी से कर सकते हो मेरे बच्चे किसी से मोह इतना ना करो कि उसकी बुराईया छुप जाए और घिरना भी इतना ना करो कि अच्छाई ही दिखना पाओ जिस पत पर इश्वर को छोड़ कर कोई भी साथ ना दे तब समझ जाना जो होने वाला है वह साथ देने वालों की बसकी बात ही नहीं है